यहाँ पे हमें एक शेडेड स्क्वायर दिया गया है जो चार कॉन्ग्रुएंट trapezium से कवर है, और जो trapezium है ना उसकी बड़ी वाली जो पैरेलल साइड है उसकी लेंथ हमें दी गई है टेन सेंटीमीटर और पैरेलल साइड्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो हमें दी गई है टू सेंटीमीटर। अब देखिए इसने बोला है कि जो ये trapezium है ये है कॉन्ग्रुएंट। तो कॉन्ग्रुएंट का मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि जितनी इसकी डायमेंशंस हैं उतनी ही बाकी trapezium की डायमेंशंस होंगी। मतलब यहाँ पे जो ये बड़ी वाली पैरेलल साइड है इसकी लेंथ हमें दी गई है टेन सेंटीमीटर, तो इसकी लेंथ भी टेन सेंटीमीटर होगी, यहाँ पे इसकी भी टेन सेंटीमीटर होगी और इसकी भी टेन सेंटीमीटर होगी। उसी तरह से इनकी जो ये trapezium है ना, यहाँ पे इस trapezium की जो पैरेलल साइड की जो डिस्टेंस है वो हमें टू सेंटीमीटर दी गई है, तो ये भी यहाँ पे टू सेंटीमीटर होगी, ठीक है, और ये भी टू सेंटीमीटर होगी और ये भी यहाँ पे टू सेंटीमीटर होगी। अभी मैं क्या कर लेता हूँ, इसका ना नॉमेनक्लेचर कर लेता हूँ। तो ये हो जाएगा यहाँ पे मान लीजिए ए, ये बी, ये सी, ये डी, और इसी तरह से मैं इसको ले लेता हूँ, ये ई, ये यहाँ पे एफ, ये यहाँ पे जी और ये यहाँ पे एच, ठीक है। तो मुझे करना क्या है इसमें, जो ये शेडेड पोर्शन ना इसका एरिया फाइंड आउट करना है, मतलब जो ये शेडेड स्क्वायर है इसका एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, यहां से ये जो ये शेडेड स्क्वायर है ना इसकी किसी तरह से मैं साइड फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा। तो मैं साइड ना बड़ी आसानी से निकाल सकता हूं यहाँ पे। तो मैं लिख देता हूं इधर जो सी डी है ना वो कितना है, वो है यहाँ पे सी डी, ये है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। तो जब सी डी टेन सेंटीमीटर है तो क्या मैं जी एच निकाल सकता हूँ? देखो जी एच मैं बड़ी आसानी से निकाल सकता हूँ। तो जी एच मैं कैसे निकालूंगा, जी एच मैं निकालूंगा, देखो जो ये जी एच है ना ये कैसे आएगा, यहाँ पे आपको ये दिख रहा है कि सी डी टेन है और जो जी एच है उसके यहाँ पे दो सेंटीमीटर कम हो गया और इधर भी दो सेंटीमीटर कम हो गया, तो जी एच कितना रह जाएगा, दो इधर से गया, दो इधर से गया, और ये यहाँ से यहाँ तक टेन है, मतलब यहाँ से यहाँ तक टोटल टेन है, दो इधर से गया, दो इधर से गया, तो टेन में से टू गया एट और टू गया सिक्स, तो सिक्स सेंटीमीटर लेंथ रह जाएगी इसकी। तो मैं लिख दूंगा ten centimetre minus two centimetre minus two centimetre, तो ये रह जाएगा सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब मैं लिख दूंगा यहाँ पे ये सिक्स सेंटीमीटर आया ना मेरे पास, मैं लिख दूंगा यहाँ पे side length, side length of shaded square, ठीक है। तो ये कितनी आई है हमारे पास, सिक्स सेंटीमीटर की लेंथ है ये इसकी, तो बस एरिया हो जाएगा ऑफ शेडेड स्क्वायर, ठीक है, शेडेड स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारे पास six centimetre multiply six centimetre, तो थर्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर।